Hello friend, welcome to Coding Tag. Coding Tag में आपका स्वागत है। मैं Yogesh Khanna आज आपको इस वीडियो के थ्रू सिखाने वाला हूं कि आप अपने WHM में Two-Factor Authentication कैसे इनेबल कर सकते हैं। ये बहुत ज़रूरी है। आपको भी मालूम है कि आपके जो WHM में आपका जो डाटा है, आपके क्लाइंट्स की जो वेबसाइट है वो आपके लिए कितने इंपॉर्टेंट है और उन कस्टमर्स के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है। और अगर आपका यूजर नेम और पासवर्ड अगर किसी के हाथ लग जाता है तो तो भी आपके लिए बहुत ज़्यादा रिस्क है। वो आपके डाटा को डिलीट कर सकता है, आपके पासवर्ड को चेंज कर सकता है और अगर उसने आपके डाटा को डिलीट कर दिया तो उसको रिकवर करना बहुत ही मुश्किल होता है। इसीलिए हम अपने WHM पे Two-Factor Authentication को इनेबल करके रखते हैं। ये बहुत ज़रूरी है। इस वीडियो को ध्यान से देखना कि मैंने वो कैसे इनेबल किया। सबसे पहले आप अपने WHM में यूजर नेम और पासवर्ड डाल के आप अपने WHM को लॉगिन करेंगे। WHM के डैशबोर्ड में जाने के बाद आपके सामने जो स्क्रीन नजर आ रही है, आपको स्क्रीन नजर आएगी। यहाँ पर लेफ्ट साइड में आपने सर्च बॉक्स पे रखना है टू। जैसे आप टू टाइप करेंगे, सिक्योरिटी सेंटर के अंदर आपको एक ऑप्शन नजर आएगा Two-Factor Authentication. आप इस पर क्लिक कीजिए। आप एक बार इसको पढ़िए भी जरूर कि क्या लिखा हुआ है। Two-factor authentication is an improved security measure that required two forms of authentication. Your password, यानी कि आप जो लॉगिन कर रहे हैं, एक तो आप अपने पासवर्ड के थ्रू लॉगिन करेंगे and a generated a security code. Her time एक यूनिक कोड जनरेट होगा जब भी आप अपने WHM में लॉगिन करेंगे। When 2FA is enabled, यानी कि Two-Factor Authentication इनेबल हो जाएगा, an app on your smartphone supplies a code that you must enter with your password to log in. आपको इसके लिए किस चीज की रिक्वायरमेंट है? आपको अपने मोबाइल में गूगल ऑथेंटिकेटर एक ऐप है, आप ऐप स्टोर में जाकर के सर्च करेंगे गूगल ऑथेंटिकेटर तो आपको एक ऐप नजर आएगी जिसकी स्क्रीन इस तरह से होगी। आप इस ऐप को डाउनलोड कर लीजिएगा। जैसे आप इस ऐप को डाउनलोड कर लेंगे, आपने गेट स्टार्टेड पे क्लिक करना है और इस ऐप को लॉगिन कर लेना है। यहाँ पर आपको नजर आ रहा होगा आपकी ऐप में सेटअप योर फर्स्ट अकाउंट। अब हम वापस WHM में आ जाते हैं। उस फोन को आप अपने साथ ही रखिएगा। यहाँ पर आपको दिख रहा है कि अभी मेरा जो two-factor authentication security policy है वो डिसेबल्ड है। मैं इसको यहाँ पर क्लिक करके इनेबल करूंगा। इनेबल करने के बाद मुझे मैनेज माई अकाउंट में जाना है और यहाँ पर अभी आपको स्टेटस नॉट कॉन्फ़िगर दिखा रहा है, सेटअप Two-Factor Authentication, इस पे आपको क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे यहाँ पर आपसे फर्स्ट स्टेप पूछेगा कि scan the following QR code with two-factor authentication app your phone. आप गूगल ऑथेंटिकेटर में जाएंगे, स्कैन अ क्यूआर कोड पे क्लिक करेंगे और आप इस कोड को स्कैन करेंगे। जैसे आप इस कोड को स्कैन करेंगे, जो आपके सर्वर का नेम है वो आपको आपकी ऐप में नजर आ गया होगा। उसको करने के बाद आपने यहाँ पर, वहां पर आपको एक सिक्स डिजिट का एक कोड नजर आ रहा होगा, आपने उस कोड को यहाँ पर डालना है।
जैसे आप उस कोड को यहाँ पर डालेंगे, configure two factor verification, amazing. तो आप ये देख रहे हैं कि आपका जो स्टेटस है वो कॉन्फ़िगर्ड हो गया है। अब मैं क्या करता हूँ, अपने WHM को लॉग आउट करता हूँ और मैं दोबारा लॉग इन करता हूँ और देखता हूँ कि मैंने जो Two-Factor Authentication अभी इनेबल किया है वो क्या रियली में वर्क कर रहा है या नहीं कर रहा। मैंने इसको लॉग आउट कर दिया। और एक चीज ध्यान रखना, जब जब आप WHM में यूजर नेम पासवर्ड डालेंगे, हर बार आपकी एप्लीकेशन में एक नया ऑथेंटिकेशन कोड 6 डिजिट का वेरिफिकेशन कोड जो है वो जनरेट हो जाएगा। मैंने यूजर नेम और पासवर्ड डाला, देखिए जैसे मैंने डाला यहाँ पर वो मुझसे पूछ रहा है enter the security code for root. मैं एक बार के लिए कोई भी एक रैंडम पासवर्ड डालता हूँ। मैंने यहाँ पर डाला रैंडमली कोई एक कोड और कंटिन्यू पे क्लिक किया तो आप देख रहे हैं कि यहाँ पर लिखा आ गया the security code is invalid. एक चीज और ध्यान रखना, जब अगर वो सिक्योरिटी कोड इनवैलिड भी होगा तो आपकी ऐप के अंदर जो वेरिफिकेशन कोड आपको सिक्योरिटी कोड नजर आ रहा था वो भी चेंज हो गया होगा। सो जो अभी करंट कोड आ रहा है वो कोड मैं यहाँ पर डालूँगा एंड मैं कंटिन्यू पे क्लिक करूंगा। अमेजिंग, मैं अपने WHM में लॉगिन कर गया हूँ। अब आप ये देखिए कि आपका WHM का राइट्स किसी के पास भी हो, बट गूगल ऑथेंटिकेशन कोड के लिए सॉरी वेरिफिकेशन कोड जब तक उसके पास नहीं होगा वो आपके WHM में लॉगिन नहीं कर पाएगा। सो, इसीलिए two factor verification, two factor authentication बहुत जरूरी है। आप इसको अपने WHM में आज ही इनेबल कर लें, और अगर आपने अभी तक इनेबल नहीं किया है तो, और अगर आपको किसी भी स्टेप में या किसी भी तरह से कोई भी डाउट है तो नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स पे आप मुझसे क्वेश्चन कर सकते हैं, मैं आपको उसका रिप्लाई दूंगा, मैं आपकी हेल्प करूंगा आपकी प्रॉब्लम को सॉल्व करने में। अगर आप इसी तरीके से सिक्योरिटी रिलेटेड टूल्स और सिक्योरिटी रिलेटेड नॉलेज जानना चाहते हैं और आप ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस देखना चाहते हैं और अपनी नॉलेज को इंप्रूव करना चाहते हैं तो please like this video and subscribe my YouTube channel. फिर मैं आपको एक बात बोल रहा हूँ, two factor authentication is very important for WHM to secure your clients and your own website data. Thank you, bye bye.